कच्ची मूंगफली को पानी में डाल के इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। हम आज बनाएँगे कच्ची मूंगफली की ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी इन सर्दियों में। बिल्कुल भी मिस ना करें, वीडियो को पूरा देखें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कच्ची मूंगफली की ये रेसिपी तैयार करने के लिए आपको लेनी है सिर्फ कच्ची मूंगफली। इसी से हम ये रेसिपी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमें कच्ची मूंगफली लेनी है, छिलके वाली, और इसे डाल देना है पानी के अंदर। कढ़ाई में पानी भर लें और इसे पानी में डाल दें। करीब एक या डेढ़ कप ये कच्ची मूंगफली है। आप ये रेसिपी बहुत सारी मूंगफली से बना के तैयार कर लें और इसे स्टोर कर सकते हैं। फिर आपको इसमें थोड़ा सा पानी डाल देना है और एक दो मिनट के लिए हमें इसे उबालना होगा। ज़्यादा नहीं उबालें, सिर्फ एक दो मिनट के लिए। हमें इसे ओवर नहीं बॉईल करना है, नहीं तो ये ज़रूरत से ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देखिए ये परफेक्टली जो है बॉईल हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। गर्म पानी में आपको छोड़ना नहीं है, तुरंत ही निकाल लेना है, नहीं तो ये ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो ये देखिए उबालने से क्या होता है, जो मूंगफली है ना वो थोड़ी सी फूल भी जाती है। तो अच्छे से हमने इसे निकाल लिया है। इसका सारा पानी आपको सुखाना होगा। तो पहले आप इसे छलनी में निकालें, फिर एक इस प्लेट पे निकाल दें, बड़ी प्लेट पे, और इसे अच्छे से पोंछ पोंछ के सुखा लें। आप इसे कपड़े से पोंछ सकते हैं या फिर टिश्यू पेपर से पोंछ सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे अच्छे से टिश्यू पेपर से पोंछ रही हूँ क्योंकि टिश्यू पेपर अच्छे से पानी को सोख लेता है, कपड़ा उतना अच्छे से नहीं सोख पाता है। अच्छे से पोंछने के बाद आप चाहें तो इसे आधे घंटे के लिए पंखे के नीचे भी छोड़ सकते हैं, उससे इसका पानी जो है बिल्कुल सूख जाएगा। तो पानी हमें बिल्कुल निकाल लेना है मूंगफली का, बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे। पानी सारा हटा लेने के बाद ये जो मूंगफलियाँ हैं वो तैयार हो गई हैं आगे के प्रोसेस के लिए। यहाँ पे मैंने इन्हें अच्छे से सुखा लिया है। आप चाहें तो फ़ैन के नीचे सुखा देंगे ना तो भी सूख जाएगा। इसके बाद हम एक कढ़ाई ले लेते हैं और इसमें नमक डाल देते हैं। मैंने यहाँ पे एकदम से फ्रेश नमक लिया है, तो इसे हम थोड़ा सेकेंगे। गैस को ऑन कर दें और हाई कर दें और इसे पका लें। आप पहले से पका हुआ नमक ले सकते हैं, जैसे हम बेकिंग वगैरह में नमक का इस्तेमाल करते हैं ना, वही नमक आपको लेना है। मैंने यहाँ पे फ्रेशली नमक ले लिया है क्योंकि मेरे पास पहले से नहीं रखा हुआ था। इसे आपको दो तीन मिनट के लिए ऐसे गर्म एकदम कढ़ाई में इसे सेक लेना है ताकि नमक सेक जाए और पक जाए। फिर आपको मूंगफली डाल देनी है। मूंगफली डालने के बाद ये थोड़ा सा शुरू में चिपकेगा नमक मूंगफली के ऊपर, लेकिन जैसे जैसे ये सिक जाएगा तो नमक जो है वो हट जाएगा अपने आप से। आपने पॉपकॉर्न बनाने वाले को या कचरी बनाने वाले को देखा होगा, ठेले पे आते हैं और वो पॉपकॉर्न बनाते हैं इस तरह से। हम यहाँ पे मूंगफलियों को सेक रहे हैं। बहुत ही टेस्टी और क्रंची ये रेसिपी तैयार होती है मूंगफली की। इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आपने कभी नहीं बनाई होगी, एक बार ट्राई करें। हमने इसे बॉईल करके लिया है ना मूंगफली को, तो इसका और भी अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से हमने सेक लिया मूंगफली को कम्प्लीटली। ये देखिए पाँच सात मिनट लगे हैं इन्हें सेकने में। अच्छे से सेकना है आपको और सेकने के बाद ये मूंगफलियाँ तैयार हैं। आप इनको छिलका निकाल के खा सकते हैं, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। ये देखिए तो एकदम क्रिस्पी हो गई हैं। गरम गरम में तो आपको क्रिस्पी नहीं लगेंगी, जैसे ठंडी होंगी आपको ये क्रिस्पी लगेंगी और खाने में अलग ही लगेंगी। बहुत ही डिफरेंट टेस्ट आता है। इस तरीके से आप मूंगफली को तैयार करके स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और सर्दियों में आप इनसे मज़ा उठा सकते हैं। अगर आपको आज की ये मूँगफली की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।